studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों महाराष्ट्र की असेंबली ने एक बार फिर से मराठा कोटा के लिए 10% का रिजर्वेशन दिया है। देखिए फिर से मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पिछले 10 साल में अगर आप देखोगे ये तीसरी बार ऐसा होगा जब महाराष्ट्र ने दोबारा 10% कोटा घोषित किया है मराठास के लिए। ये आप देख सकते हो खबर, Maratha reservation Maharashtra unanimously passes bill for 10% quota for Marathas. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे, मैं आपको बताऊंगा, और साथ ही साथ हम देखने की कोशिश करेंगे कि क्या सुप्रीम कोर्ट इसको अलाउ करेगा, क्योंकि पहले अगर आप देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी इसको रिजेक्ट कर दिया था। तो किस बेसिस पर महाराष्ट्र की सरकार ने इसको लेकर एक बिल लाया और इसको पास भी करा दिया, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो फाउंडेशन बैच है दोस्तों वो स्टार्ट हो रहा है 26 ऑफ फरवरी से। अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में भी लिंक है, और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और अगर आप इस साल का 26 मई को होने वाला प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं तो उसको क्रैक करने के लिए हमारा एस आई पी प्लस ये ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। देखिए महाराष्ट्र असेंबली ने आज यूनैनिमसली, मतलब कि चाहे ऑपोजिशन हो सरकार हो, सभी ने मिलकर ये जो बिल सरकार लेकर आई है उसको पास करा दिया है। इस बिल में यह कहा गया है कि मराठास के लिए अलग से 10% रिजर्वेशन होगा। आप ध्यान से समझिएगा, अभी तक शायद ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि सरकार शायद ओबीसी के अंदर ही यहां पर अलग से 10% रिजर्वेशन दे दे, लेकिन ऐसा सरकार ने नहीं किया। मतलब ऑलरेडी जो 50% इस समय रिजर्वेशन चल रहा है, और आपको पता है कि उसके ऊपर ऑलरेडी सीलिंग लगी हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रिजर्वेशन 50% के ऊपर नहीं जा सकता, उसके ऊपर अलग से सेपरेट यहां पर 10% रिजर्वेशन सिर्फ मराठास के लिए दिया गया है। और इसको पास करने के लिए आज स्टेट गवर्नमेंट ने एक दिन का स्पेशल सेशन बुलाया था ताकि ये जो बिल है उसको पास कराया जा सके। वैसे मैं आपको बता दूं ये वैसा ही बिल है लगभग जो 2018 में जो देवेंद्र फडणवीस की सरकार थी 2018 में, उन्होंने भी यही ऐसा कुछ बिल लाया था, socially and educationally backward classes act 2018, और सेम ऑलमोस्ट वैसा ही है। अब दिक्कत इसमें क्या है कि जो 2018 वाला एक्ट था जो महाराष्ट्र ने पास किया था, वो बिल पास किया था, उसको ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने 2021 में, मुझे याद है अभी भी फिफ्थ ऑफ मे वो दिन था जब सुप्रीम कोर्ट ने इसको हटा दिया था, स्ट्राइक डाउन कर दिया था। मतलब कि जो 10% कोटा ऑलरेडी सरकार लेकर आई थी उसको ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया हुआ है। और पिछले 10 साल में ये तीसरी बार ऐसा होगा जब महाराष्ट्र की असेंबली ने इसको पास किया। देखिए जो लास्ट टाइम 2021 में जब सुप्रीम कोर्ट ने इसको हटाया था तो सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला था कि देखिए जो 1992 का जो जजमेंट था ना, सुप्रीम कोर्ट का, Indira Sawhney versus Union of India वाला जो केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 50% सीलिंग को ब्रेक नहीं किया जा सकता, अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हो तो 50% को ब्रेक नहीं करना है। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2021 में भी कहा था कि देखिए वो वाला जो जजमेंट था वो ठीक था, it was a good law, हम उसमें कोई बदलाव नहीं करना चाहेंगे। और अगर 50% एक तरह से एक्सीड होता है तो कहीं ना कहीं जो फंडामेंटल राइट्स है, आपको पता होगा आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15, वो वॉयलेट होगा, जो कि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट एक और चीज बोली थी कि यहां पर मराठास को रिजर्वेशन देने के लिए कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस नहीं दिख रहा है। मतलब कि अगर सरकार मान लो कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंस दिखा देती कि मराठा के लिए रिजर्वेशन जरूरी है, अबव 50% का जो सीलिंग लगा है उसे तोड़ना ही पड़ेगा, तो हो सकता था कि शायद सुप्रीम कोर्ट उसको अलाउ कर दे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि हमें ऐसा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस दिख नहीं रहा है। और इसीलिए अगर आप देखोगे आज जो ये बिल पास किया गया है इसमें जो ऑपोजिशन पार्टी है, देखो ऑपोजिशन पार्टी ने भले ही इस बिल को सपोर्ट किया है, लेकिन ऑपोजिशन पार्टी ये भी कह रही है कि आखिरकार महाराष्ट्र की सरकार ने ये जो बिल पास करवाई है असेंबली से, ये कब तक वैलिड रहेगा? क्योंकि ऑपोजिशन की पार्टी कह रही है कि देखिए जो एकनाथ शिंदे की सरकार है वो मराठास को बेवकूफ बना रही है, उल्लू बना रही है, फूल कर रही है। Does the state government has the authority to pass such bill? क्योंकि ऑलरेडी यहां पर 50% जो है क्रॉस कर चुके हैं। आपको पता है कि 10% का ऑलरेडी जो केंद्र सरकार है वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए ला रखी है। तो क्या यहां पर महाराष्ट्र के पास कोई कोई पावर है कि वो उसको क्रॉस कर दे? Such a bill was already passed in the past and Supreme Court had scrapped it, ऐसा ऑपोजिशन का कहना है। और ऑपोजिशन ने यह भी बात बोली है कि देखिए हमें ये बिल को सपोर्ट करना पड़ा असेंबली के अंदर, अगर हम इसको अपोज करते तो लोग लोग हमें ये कहते, ब्लेम करते कि आप इसको अपोज कर रहे हो, सिंपली आप मराठास के हक में नहीं हो, इसीलिए हमें इसको सपोर्ट करना पड़ा है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो ऑपोजिशन का यही कहना है कि हम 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 चाहते तो हैं मराठास को रिजर्वेशन मिलना, लेकिन ये महाराष्ट्र की सरकार नहीं कर सकती। अल्टीमेटली अगर ये किसी को करना है तो सुप्रीम कोर्ट और साथ ही साथ यहां पर जो केंद्र सरकार है उनको ये चीज अलाउ करना पड़ेगा। और ऑपोजिशन का बेसिकली ब्लेम यही है सरकार के ऊपर कि लोकसभा का जो चुनाव अभी आ रहा है उसको जीतने के लिए कहीं ना कहीं सरकार जो है इस तरह के कदम ले रही है। जहां तक मैं आपको बता दूं कि अगर आप महाराष्ट्र में देखोगे जो 10% का कोटा है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, उसमें जो सबसे बड़े बेनिफिशियरीज हैं मैं आपको बता दूं वो मराठास ही हैं, क्योंकि इसका 85% जो क्लेम है वो मराठास के द्वारा ही किया जाता है। तो कई एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि देखिए जब ऑलरेडी बेनिफिट उठा रहे हैं मराठास उस 10% वाले इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में, तो हमें अलग से रिजर्वेशन लाने की जरूरत नहीं थी। खैर जो भी है, यहां पर ये जो रिजर्वेशन लाया गया, अब क्वेश्चन ये है कि जब पास्ट में सुप्रीम कोर्ट ने इसको रिजेक्ट किया है तो किस बेसिस पर सरकार ये दोबारा बिल लेकर आई है और इसको पास कराई है? देखो इसका मेन कारण है जो सरकार है ना महाराष्ट्र की समय, उनका यह कहना है कि देखिए हमने पिछड़ा आयोग, बेसिकली आपने सुना होगा एक कमीशन के बारे में जिसको कहा जाता है बैकवर्ड क्लास कमीशन, तो महाराष्ट्र बैकवर्ड क्लास कमीशन ने सरकार को, राज्य सरकार को एक रिपोर्ट सबमिट किया और इसको हेड किया जा रहा था by chairman justice retired justice Sunil Shukre के द्वारा। और उन्होंने इस रिपोर्ट में कहा है कि देखिए, अगर हमें महाराष्ट्र Maratha Community को अगर ये रिजर्वेशन देना है तो सबसे पहले तो जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसके अंदर आर्टिकल 342 ए क्लॉज 3 के अंदर हमें ये चीज ऐड करानी पड़ेगी और हम आर्टिकल 15(4, आर्टिकल 15(5 और आर्टिकल 16(4 के बेसिस पर मराठास को फिर रिजर्वेशन दे पाएंगे। तो आई होप आप समझ पा रहे होंगे कि यहां पर देखो चेंज किसमें करना है, चेंज बदलाव करना पड़ेगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कौन बदलाव कर सकता है? वो महाराष्ट्र की सरकार तो कर नहीं सकती, वो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही करेगी, तो वो तो अभी बदलाव नहीं हुआ है। फिर इसके अलावा यहां पर रिपोर्ट में बताया गया है कि कैसे जो Maratha Community है उसमें 84% जो पॉपुलेशन है वो अभी भी एडवांस नहीं है, they are not well to do, और इसी का तर्क दिया जा रहा है कि यहां पर हमें उनको रिजर्वेशन देना चाहिए। इनफैक्ट रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भले ही यहां पर 50% की सीलिंग लगी हुई है रिजर्वेशन की, लेकिन स्टिल कुछ एक्सेप्शनल केसेस में हम यहां पर मराठास को रिजर्वेशन दे सकते हैं। यहां पर रिपोर्ट में यह भी बोला गया है कि 10% reservation to Maratha community in public services and 10% reservation in admission to educational institution is necessary. तो बेसिकली क्या है ना कि अब जो महाराष्ट्र की सरकार है वो इस रिपोर्ट का हवाला दे रही है और महाराष्ट्र की सरकार कह रही कि देखिए पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने वो जो आरक्षण हटाया था, स्ट्राइक डाउन किया था, वहां पर सरकार उस चीज को प्रूव नहीं कर पाई थी, लेकिन इस बार अगर मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो, जो कि ऑब्वियस सी बात है जाएगा ही, आप सबको पता है, तो उस समय महाराष्ट्र की सरकार ये रिपोर्ट भी दिखाएगी सुप्रीम कोर्ट को और कहेगी कि देखिए मराठास को रिजर्वेशन देना जरूरी था और ये हमारे पास डेटा है, एक प्रॉपर डेटा है उनके पास, और उसके बेसिस पर यहां पर सुप्रीम कोर्ट हो सकता है कि शायद ये इस बार अलाउ कर दे। अब देखिए ये सारी चीजें क्यों हो रही हैं, अब आपको पता होगा यहां पर एक एक्टिविस्ट हैं जिनका नाम है मनोज जरांगे पाटिल, वो पिछले काफी समय से यहां पर धरना दे रखे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे और उनके द्वारा ही मांग की जा रही थी, कई सारी चीजें मांग की जा रही थी, जैसे कुनबी सर्टिफिकेट मिलना चाहिए सभी मराठास को, जो यहां पर किंडरगार्टन से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की पढ़ाई है वो सब कुछ फ्री कर देना चाहिए और मराठास को गवर्नमेंट जॉब्स में यहां पर रिजर्वेशन मिलना चाहिए। तो आप देख भी सकते हो यहाँ पर जो एकनाथ शिंदे जी हैं वो भी यहाँ पर गए थे और उनको उनका जो उपवास है वो भी तोड़ा था और वादा किया था कि हम ये रिजर्वेशन देंगे। उसी के बेसिस पर आज ये स्पेशल सेशन बुलाया गया और फाइनली रिजर्वेशन दिया गया है। लेकिन देखिए यहाँ पर एक ट्विस्ट ये भी है, ये जो रिजर्वेशन दिया गया है मराठास को, इसको लेकर अब यहां पर कुछ और पार्टीज हैं जो मांग कर रही हैं कि मुस्लिम कम्युनिटी को भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए 5%। महाराष्ट्र के अंदर यहां पर जो समाजवादी पार्टी के कुछ एमएलएज हैं उनका कहना है कि जब सरकार मराठास के लिए 10% रिजर्वेशन रख रही है तो मुस्लिम कम्युनिटी के लिए क्यों नहीं 5% रिजर्वेशन रख रही है। समाजवादी पार्टी के जो एमएलए हैं अबू आजमी, उन्होंने यहां पर बैनर दिखाया असेंबली के बाहर और बताया कि मुस्लिम्स को भी ये हक बनता है, क्योंकि उनका कहना था कि जो एनसीपी और कांग्रेस वाली सरकार थी, जो पहले जब रिजर्वेशन दिया गया था ना सबसे पहली बार, तो एनसीपी और कांग्रेस ने वो रिजर्वेशन दिया था। तो एनसीपी कांग्रेस ने जब वो मराठास के लिए रिजर्वेशन दिया था 10% का, उसमें साथ साथ उसी दिन 5% का रिजर्वेशन मुस्लिम्स के लिए भी लाया गया था। लेकिन इस बार सरकार ये जो मराठास के लिए रिजर्वेशन लाई है वो सिर्फ मराठास के लिए है, अलग से 5% मुस्लिम्स के लिए रिजर्वेशन नहीं लाई है। वैसे मैं आपको बता दूं कि महाराष्ट्र के अंदर अगर आप देखोगे जो मुस्लिम कम्युनिटी है उनकी जो जनसंख्या है वो 10% से ज्यादा आपको देखने को मिलेगी। यहां पर हुआ क्या था कि जो एनसीपी और, और, और जो, जो आपकी सरकार थी एनसीपी और कांग्रेस की महाराष्ट्र के अंदर, उन्होंने यहां पर एक कमेटी का गठन किया था, डॉक्टर महमूदुर रहमान कमेटी, और उन्होंने यहां पर आगे चलकर रिकमेंड किया था कि 8% रिजर्वेशन होना चाहिए और उसी के बेसिस पर कांग्रेस पार्टी की जो सरकार थी उन्होंने 5% रिजर्वेशन जो मुस्लिम्स हैं उनके लिए लाए थे। और इसके अलावा भी अगर आप देखोगे जैसे सच्चर कमेटी के आप अक्सर जिक्र आता है इसके अंदर, और इसके अलावा जस्टिस रंगनाथन मिश्रा कमेटी का जिक्र आता है 2004 का, उसमें भी ये बोला गया है कि मुस्लिम कम्युनिटी स्टैटिस्टिक्स वाइज जो है वो काफ़ी पिछड़ी है, बैकवर्डनेस है उसमें, और इसलिए उनके लिए भी रिजर्वेशन लाना चाहिए। तो दोस्तों आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे जरूर बताइएगा। आगे देखते हैं क्योंकि अल्टीमेटली ये मामला जाएगा तो है ही है सुप्रीम कोर्ट, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि यहां पर आपको पता है कि 50% ऑलरेडी रिजर्वेशन हमारे देश में था, फिर उसके बाद 10% ऑल और जो है यहां पर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए रिजर्वेशन लाया गया, और साथ ही साथ अब और 10% मराठास के लिए लाया गया है, मतलब 70% से ज्यादा रिजर्वेशन तो ऑलरेडी महाराष्ट्र के अंदर हो गया है। तो इसको लेकर आप मुझे डेफिनेटली कमेंट्स में बताइए आप क्या सोचते हैं। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो who has the right to decide that who will be included in the list of scheduled caste and scheduled tribe? किसके पास पावर है इनमें जो डिसाइड करेगा कि स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब्स का लिस्ट है उसमें किसको इंक्लूड किया जाए किसको नहीं? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।